death एक actual fact है, मृत्यू एक परम तथ्य है, और अगर हम बात करें death की, तो अगर हम पूरी तरह से किसी चीज़ को सच माने, कि सच क्या है, सत्य क्या है, हम ऐसे जाज़तर लोग तलासते हैं, इंक्वायर करते हैं, कि प्रूथ क्या है, absolute reality क्या है, तो जिसे देखा जा सकता है, जिसे feel किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है, वो death ही है, हमने किसी का जनम होते हुए नहीं देखा, कि preparation हम देख रहे हैं, कि जो है, वो fertilization हो रहा है, उसके बाद जो है, वो बच्चा बन है, नहीं, लेकिन हमने एक चीज देखी है, कि जब कोई वक्ती मर जाता है, किसी की death हो जाती है, तो उसके बाद उसको मिट्टी में हमने मिलते हुए देखा है, वो पूरा process हमने देखा है, हम इस चीज को witness कर रहे हैं, तो अगर सच्चाई की बात की जाए, actuality की बात की जा हो, तो जहां पर अभी हम इस टाइम रहा रहे हैं, वहां पर हमारे लिए जो सबसे बड़ी सचाई है, वो death है, मृत्यू है, और इस चीज को, इस चीज को लेकर हमें पहले से prepare रहना चाहिए, किसी भी organism की, कोई भी वक्ती आया है, तो उसकी death होनी क्या है, चाहे वो जानव औरों में हो गया, चाहे वो microorganisms में हो गया, और animals में हो गया, humans में हो गया, किसी में भी, तो अगर हम death की बात करें, death है क्या, death means, जो भी आप जानते थे, जो भी आपका known था, उसकी ending हो गई है, physically तो आप हो चुक्यों खतम, लेकिन, अगर मैं mind level पर बोलूँ, कि जो भी आपके अंदर information, जो भी आपके अंदर data था दिमाग में, psychological data, जिसकी वज़ा से आप परेशान हो रहे थे, या फिर आप किसी चीज को achieve करना चाहते थे, जो आपकी programming और conditioning थी, वो आपकी खतम हो गई, तो आप known से completely liberate हो गए, जिस चीज़ों को आप जानते थे, उनसे जब आप liberate हो गए, तो फ्रेश हो गए, तो death एक fresh चीज है, अब इसका मतलब यह नहीं कि हम willingly ऐसा कर रहे हैं, it's all natural, natural तरीके से होनी चीज़, यहाँ पर, अगर हम death को लेकर prepare रहते हैं, पहले से ही, अगर हम इस चीज़ को fact मानते हुए चलते हैं, कि हर किसी की death होनी है एक नएक दिन, तो हम उन चीज़ों को ज़्यादा priority देंगे, जो actual में हमारे काम की हैं, जो सच में हमारी life में value add करती है, जिससे हमें सच में प्यार है, सो हम बेकार की unnecessary चीज़ों के पीछे नहीं पड़ेंगे, नहीं भागेंगे, क्योंकि एक नाएक दिन तो सब कुछ छूट जाना ही है, एक नाएक दिन तो सब कुछ खतम हो जाना ही है, तो क्यों ना उसको जिया जाए जो में most exciting लगता है, जिसको लेकर हम बहुत passionate है, पिर चाहे कुछ भी हो सकता है, अगर मैं बात करूँ, बड़े से बड़े spiritual philosopher को death नहीं जगाये था, रमण महार्शी को भी death ने जगाये था, उन्होंने death के उपर experiment किया था, अगर हम बात करें, जे कृष्मूर्थी को भी death ने जगाये था, जे कृष्मूर्थी के जो भाई थे नित्यानन्दा, उनकी death हो गई थी, तो उसके बाद जे कृष्मूर्थी के लिए फिर अलगी world पुल गया था, हम अगर ओशो की बात करें, तो ओशो के साथ भी ऐसे ही था कि, जिससे वो प्यार करते हैं, उनकी girlfriend उनकी भी death हो जाती है, बहुत सारे ऐसे spiritual लोग है, तो जब आपको ये चीज, मैं कहा रहा हूं कि not theoretically, आपको reality में, सच में पता लग जाता है, जैसे आप कि इसी चीज को touch कर सकते हो, feel कर सकते हो, महसूस कर सकते हो, उस हिसाब से, तो फिल, आप का देखने का चीजों को नजरिया बिल्कुल बदल जाता है, क्योंकि यही सच्चाई है, कोई concept, कोई धारना, कोई religion, कोई belief, कुछ सच नहीं है, क्योंकि एक एक देक सिन सब कुछ तो सबसे important चीज है, death, मृत्यू, जिसको इसके बारे में पता लग जाता है, उसको actual में जीवन की सच्चाई पता लग जाती है, अगर हम उपनिशद की बात करें, तो उपनिशद में भी एक story है, नची केता और यम्राज की, नची केता यम्राज से पूछते है, कि death क्या है death के बारे में inquiry लेते हैं, यम्राज कहते हैं कि यह तो वो question है, जो देवता भी नहीं पूछते, क्योंकि यह बिल्कुल, अगर हम इसके अंदर, एक बार inquire कर लेते हैं, इसके अंदर जाकर, तो इसकी हमें बिल्कुल liberate कर देती है, फिर हमारा डर खतम हो जाता है, किसी भी अध्यात्म क्या है, इसको जानने में passionate है, तो उन लोगों के लिए मैंने एक course prepare किया है, आप चाहें तो इस course में enroll कर सकते हैं, स्क्रीन को जो number दे रखा है, उससे WhatsApp करते हैं, थैंक्यू बारे मैंच,